सब्सक्राइब करें GST प्लाटफॉर्म यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन प्रेस कर लें GST और इंकम टैक्स की वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए Good morning friends, GST प्लाटफॉर्म के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है जी हाँ friends, GST के अंदर जो interest का rate है on reversal of input tax credit उसको लेकर के काफी जादा confusion आ रही है ये जो reversal of input tax credit हम लोगों को करना है इसके उपर interest rate कितना लगेगा क्या उसमें 18% चार्ज करना है या फिर 20% rate 24% के हिसाब से input tax credit के उपर input tax credit का जो interest amount है वो भी calculate किया जाएगा तो जुए रहिएगा इस वीडियो के end तक थाकि आपको भी section 50 के अंदर जो हमारा sub section 3 है जहाँ पर input tax credit wrongly utilized के मामले में interest computation की बात करता है उसमें क्या बाते लिखी है वो अच्छे से समझ में आ जाएगा यहाँ आप देख पा रहे हैं section 50 है जो बात करता है interest on delayed payment और इसका sub section 3 कहता है where the input tax credit has been wrongly availed जहाँ पर आपने input tax credit गलत तरीके से ले लिया है और उसको avail करने के बाद उसे utilize भी कर लिया है तो सबसे पहली चीज तो यह कि अगर आपने interest 3B में claim किया है लेकिन वो आपके credit ledger में अभी utilizable bond में नहीं है यानि कि उसको utilize आपने नहीं किया वो आपके credit ledger में पढ़ा है तब interest की बाद 50 sub section 3 में नहीं होती है अगर आपने claim करने के बाद उसे utilize कर लिया है तो आपको interest pay करना है अगर वो गलत था the registered person shall pay interest और उस ITC reversal के साथ आपको interest का payment भी करना है on such input tax credit wrongly availed and utilized at such rate not exceeding 24% अब यहाँ पर confusion इसलिए आती है क्योंकि यहाँ पर यह जो lining लिखी गई है कि वो जो ITC reversal के उपर interest लगना है वो लगना है कई लोगों का मानना है 24% जबकि यहाँ पर language लिखी गई है कि वो जो interest rate होगा वो exceed नहीं करना चाहिए 24% से यानि कि maximum rate जो है वो 24% हो सकता है but actual rate for interest क्या होगा वो होगा as may be notified by the government on the recommendation of the council and interest shall be calculated in such manner as may be prescribed तो interest का calculation किस तरीके से होगा इसके लिए manner prescribed किया जाएगा जो rule 88 capital B के अंदर करके दिया गया है अगर आप लोगों को ये important information नहीं है कि rule 88 B जो नया introduce हुआ है ये क्या है तो इसके लिए आप हमारी मंतली tax magazine का subscription ले सकते हैं जिसमें आपको monthly GST and income tax related updates जो है वो provide किये जाते हैं और अगर आपको GST का full course यानि कि GST के सारे sections अच्छे तरीके से समझना है तो उसके लिए भी आप same number पे call करके whatsapp करके आप इसका benefit ले सकते हैं क्योंकि GST के full course में अभी चल रहा है discounted offer तो आप इस discount offer की benefit के लिए भी आप दिये गए numbers पे समपरक कर सकते हैं अब यहां देखेंगे आप तो यहां बताया गया है कि maximum 24% होगा लेकिंग जो rate है वो notify करेगी government तो क्या government ने notification निकाला है जी हाँ government ने notification निकाला है notification number 13 oblique 2017 central tax के अंदर और इसमें इन्होंने बता रखा है कि section 50 subsection 1 हो या section 50 subsection 3 हो इन दोनों के लिए interest rate क्या prescribe है 50 subsection 1 बात करता है अगर आप अपनी output tax liability delay करके जमा करते हैं तब और section 50 subsection 3 कहता है कि आप input tax credit गलत avail करने के बाद गलत utilize कर लेते हैं तो आपका interest क्या बनेगा तो यहाँ अगर आप देखेंगे तो इस notification में जो इसका serial number 2 है यह serial number 2 कहता है subsection 3 of section 50 के अंदर जो rate prescribe रहेगा यह रहेगा 18% ना कि 24% वहाँ लिखा गया है maximum rate 24% लेकिन actual rate जो होगा वो notify करेगी government जो 24% से उपर नहीं हो सकता है तो at present जो आपका notified rate है वो है 18% का लेकिन यहाँ पर एक सवाल है क्या यह 18% कभी 24% हुआ करता था जी हाँ friends यह भी सचाई है कि यह 18% कई साल पहले 24% भी हुआ करता था क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हैं इसे amend किया गया है यह जो point number 5 दिया गया है अगर आपको मैं दिखा हूँ तो यह जो है 18% कभ से हुआ और किस तरीके से किया गया तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर जो 18% वाली बात आ रही है वो किया गया है Finance Act 2022 के जरिये जो की 30 March 2022 को notify हुआ है और उसमें यह लिखा गया है with retrospective effect from 2017 July जब से GST लगा था in place of 24 यानि कि जो लोग यह कह रहे हैं कि यह 24% था वो पूरी तरीके से गलत भी नहीं है क्योंकि 2022 से पहले जो यहाँ rate था यह 24% ही लिखा हुआ था इसलिए confusion है कि 30 March 2022 के बाद इस 24% की rate को घटा करके किया गया 18% with effect from 1 July 2017 तो आज की date में आपको यह समझना है 18% अगर आपके कोई पूछे कभी 24% था जी हाँ बिलकुल 24% था लेकिन 30 March 2022 को amendment आ चुकी है और वो जो amendment है वे retrospective effect से amendment जो है इनोंने किया है तो यहाँ पर यह पूरी कहानी जो है इसलिए confusion में लाती है कि 18% है कि 24% है इस वीडियो यही end करते हैं आशा करते हैं आपको यह 18% और 24% की जो कहानी है वो अब clear हो गई होगी अगर आपने हमारे टेलिग्राम चैनल को भी तक जोइन नहीं किया है तो आप हमारे टेलिग्राम चैनल को जोइन कर सकते हैं GST platform updates के नाम से हमारा टेलिग्राम चैनल जो है उसमें आपको regular PDF files, notifications, circulars जो है वो provide किये जाते हैं अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल पर first time ट्यून इन किया है तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं नीचे दिया गया red color का subscribe टेलिग्र प्रस कर लिजी आपने जो bell icon है उसे प्रस कर लिजीए झाल झाल